हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे मानव शरीर का अध्ययन, जैसे कि किडनी, जिसे हिंदी में गुर्दा भी कहा जाता है, हृदय, मस्तिष्क, भ्रूण, आँख, हड्डी, दांत, यकृत, ऊतक, रुधिर, जीवाश्म, घाव इत्यादि के अध्ययन को क्या कहते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है किडनी। तो किडनी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो किडनी के अध्ययन को नेफ्रोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है हृदय। तो हृदय के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो हृदय के अध्ययन को कार्डियोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है मस्तिष्क। तो मस्तिष्क के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो मस्तिष्क के अध्ययन को न्यूरोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है भ्रूण। तो भ्रूण के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो भ्रूण के अध्ययन को एम्ब्रियोलॉजी कहते हैं। आप रिलेट कर सकते हैं, भ्रूण को इंग्लिश में embryo कहा जाता है, तो embryo के अध्ययन को क्या कहते हैं? एम्ब्रियोलॉजी कहते हैं। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं आसान तरीके से। नेक्स्ट है आँख। तो आँख के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आँख के अध्ययन को आप थैल्मोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है हड्डी। तो हड्डी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो हड्डी के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट है दांत। तो दांत के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दांत के अध्ययन को ओडोंटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है यकृत। तो यकृत के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो यकृत के अध्ययन को हिपेटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है उत्तक। तो उत्तक के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो उत्तक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट है रुधिर। तो रुधिर के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो रुधिर के अध्ययन को हेमेटोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट है जीवाश्म। तो जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो जीवाश्म के अध्ययन को पैलेंटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है घाव। तो घाव के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो घाव के अध्ययन को ट्रोमेटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है कैंसर। तो कैंसर के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कैंसर के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है जनसंख्या। तो जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो डेमोग्राफी कहते हैं। नेक्स्ट है आनुवंशिकी। तो आनुवंशिकी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आनुवंशिकी के अध्ययन को जेनेटिक्स कहते हैं। नेक्स्ट है मांसपेशी। तो मांसपेशी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो मायोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है स्त्री रोग। तो स्त्री रोग के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो स्त्री रोग के अध्ययन को गायनिकोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है कोशिका, तो कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है कान, तो कान के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ओटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है खोपड़ी, तो खोपड़ी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फ्रेनोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है बुढ़ापा, तो बुढ़ापा के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो जेरेंटोलॉजी कहते हैं। अब ये वीडियो समाप्त होता है। आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।